हलो फ्रेंट्स competition community में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात करने वाले मध्य प्रदीश में उद्योगों के संबन्ध में उद्योग का मतलब क्या होता है उद्योग का सीधा मतलब होता है कि भारी मात्रा में किसी वस्तु का उत्पादन या फिर निर्माड करना उद्योग कहलाता है उद्योग विभिन प्रकार के हो सकते हैं कुछ लगू उद्योग हमें देखने मिलते हैं कुछ कुटर उद्योग हमें देखने मिलते हैं कुछ बड़े आकार के उद्योग हमें देखने मिलते हैं जब मध्य प्रदीश की बात करते हैं तो मध्य प्रदीश की क्या इस्तिति है उद्योगों के स्थर पर तो मध्य प्रदीश में उद्योगों में पहली चीज हम देखते हैं कि मध्य प्रदीश की और द्योगों में देश में सात्वा स्थान है अर्थात उद्योगों की प्रतिषत के आसपास है जो कि अच्छी स्थिति है वहीं मध्य प्रदेश की उद्योग समवर्दर्थ नीटी वर्ष 2004 को घोशत की गई थी वहीं 2010 को लागो की गई थी मध्य प्रदेश में उद्योगों की आधार की बात करते हैं तो हर इस्थान पे उद्योगों के तीन आधार ही होते हैं अब ये तीन आधार कौन कौन से होते हैं पहला है खानेज आधारित उद्योग, दूसरा है क्रशि आधारित उद्योग और तीसरा है वन आधारित उद्योग खनीचों का मतलब वे पदार्थ जो की खान से निकाले जाते हैं प्रत्वी के भूगर्ब से निकाले जाते हैं अपने रसाइनिक और भौतिक कुरों के कारण ये एक विशेश्टा रखते हैं इनका निर्माड अजयविक क्रियाओं से होता हैं क्रशी की बात करते हैं वो पदार्थ जो की क्रशी के दवारा उदबादित होते हैं किसी प्रकार के फल के रूप में या पुष्प के रूप में या फिर पत्तियों के रूप में कुछ कुछ जड़ों के रूप में भी होते हैं वन का अर्थ है या तो पौधे की लकडी से हमें मतलब है पेड़ की लकडी से, पेड़ की छाल से, पेड़ की पत्तियों से तो वन आधारी तुद्योग ये होगए इसके अलावा पेड़ से जो लार रेजन जो निकलता है जिसे हम लाख के रूप में प्रयोग करते हैं हम बात करते हैं तो इसका केंद्र इंदौर को कहा जाता है और यहीं वहां केंद्र है यहीं पर सबसे जादा सूती मिले इस्थित है कॉटन की मिले इस्थित है इसके अलावा मध्यप्रदीश की पहली सूती कार खाना या पहली सूते मिल जो है वह बुरहानपुर जिले के अं 153 153 खाने हैं सूति वस्त्र निर्माड के इसके अलावा प्रथम मिल जो है वह बुर्हारद पुर जिले में खुली गई थी इसके बाद करते हैं हम चीनी मिलों की तो मद्य प्रदेश में चीनी मिल कच्छा माल क्या होता है इसका तो चीन मिली का और मद्य इसके सबसे जादा गन्ये का उत्पादन नर्सिंगपुर जिले के अंतरगत किया जाता है और चीनी मिल में मतलब चीनी उत्पादन में सबसे जादा प्रथम कौन सा जिला है तो वहां भी नर्सिंगपुर जिराही है और इसी नर्सिंगपुर जिले से ही गन्ये का और साथी स और चीनी मिलों की कुल संख्या प्रदेश में 26 चीनी मैं पाई जाती है समिसे प्रमुक्ष चीनी मिल की हम बाते हैं इसकी सबसे जादा प्रमुक्ष जो चीनी मिल है वह है भुपाल शुगर मिल चाहँ शिह त्रथम अवसेगरों का स्रजन होता है इसके अलावा जो 1934 में प्रथम चीनी मिल खोली गई थी वो ज्वारा में खोली गई थी रेशम उद्योग रेशम उत्पादन की हम बात करते हैं तो मध्य प्रदीश रेशम उत्पादन में अग्रणी राज्य है मध्य प्रदीश में एक विशेश प्रकार का रेशम होता है जिसे कहा जाता है इरी रेशम और यह जो रेशम है यह इरी प्रकार का रेशम मध्य प्रदीश की शिवनी जिले में होता है यह एक विशेश प्रकार के कीट से बनाया जाता है इस रेशम का निर्माड कोकून से होत बात करते हैं रेशम उत्पादन की तो मध्य प्रदीश में रेशम संचनालाई की स्थापना 1984 में की गई थी की तो इसकी स्थापना प्राक्रतिक रेशम के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए की गई थी वहीं मध्य प्रदीश में रेशम उत्पादन किन-किन जिलों मे तो शिवनी जिले में सबसे जादा इरी प्रकार की रेशम का उत्पादन होता है इस कारण इसे मध्य प्रदीश का लखनों भी कहा जाता है वहीं मध्य प्रदेश में रेशम मंडी कहा इस्तित है तो मध्य प्रदेश की रेशम मंडी पचमडी जिले के अंतरगत इस्तित है मध्य प्रदेश में इरी, शहतूत और टसर प्रकार के रेशम का उत्पादन होता है उत्पादित रेश्रम एक होदा है इरी प्रकार का एक होता है टशर प्रकार का और तीसरा जो हमें देखने के लिए मिलता है वह रेश्रम होता है शहतूत प्रकार का बात करते हैं वनस्पती घी की वनस्पती घी जो है इसे डालडे के नाम से भी जाना जाता है डालड़ा के नाम से भी यह बिखता है यह घी का एक सबस्टेंस है मान सकते हैं कि घी की अनुपस्थती में हम इसका प्रेयोग कर सकते हैं इसके निर्माड के लिए कच्छा माल क्य कारखाना विदिशा के गंज सोदा में तो सबसे बड़ा कारखाना वनस्पतिगी का कहा पर है तो विदिशा जिलें के अंतरगाथ भी यह जो है यह गंज सोदा की अंतरगत आता है और यहां पर कुल मिला कर कितने decides मध्य तो मध्य प्रदेश में दस कार खाने हैं वनस्पति घी के संबंद में फिर चलते हैं सोयवीन उद्योग की तरफ में सोयवीन की बात हम जब करते हैं तो मध्य प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है सोयवीन उद्पादन में मध्य प्रदेश देश के 51 लगभग 59 प्रतिशत के साथ प्रदेश में प्रथम इस्थान रखता है सबसे जादा सोयबीन मध्य प्रदेश में ही होता है प्रमुक कार खाने कहां कहां पे हैं मध्य प्रदेश में सोयबीन के और इसके अलावा कितने प्रदिशत उत्पादन तो 51.3 प्रदिशत उत्पादन करता है उज्जैन और मालवा के शेत्र से सबसे जादा सोयबीन का उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है सबसे जादा सोयावीन का उत्पादर मध्यप्रदीश के मालवा के शेतर में ही होता है देखिए सोयबीन से तेल निकालने का कार खाना शिवनी जिले में इस्थित है वही सोयबीन से बिसकट बनाने का कार खाना भोपाल में इस्थित है एशिया का सबसे बड़ा सोयबीन कार खाना उजयन जिले के अंतरगत आता है वहीं देश का सबसे बड़ा सहकारी सोयवीन कार खाना शिविनी जिले के अंतरकत आता है यह हो गए सोयवीन से संबंदित प्रमुख कार खाने खाद्य प्रसंसकरण उद्योग के तहत खाद्य पदार्थों को मानव और पशुओं के खाने के लिए लंबे समय तक चलाने के लिए इसे एक विशेष प्रकार से पैक किया जाता है और यही उद्ध्योग खाद्य प्रसंसकरण उद्ध्योग कहलाता है यहां उद्योग बवई होशंगाबाद में इस्तित है और पहला मेगा फूट पार्क जो मद्य प्रदेश में इस्तित है ये कसरावत खरगोन जिले की अंतरगत आता है वही मध्य प्रदीश का पहला निजी छेत्र का मेगा फूट पार्क जो है वह देवास जिले के अंतरगत आता है वन आधारित उद्योग देखें वन आधारित उद्योग मतलब जिनके कच्छे माल की उत्पत्ती वन से होती हो और वन से जिनका कच्छा माल प्राप्त होता है पहला है कागज उद्योक देखे ते कागज उद्योक आपको एक्दम clair हो ना चीक कि कागज का निर्माठ किससे होता है, बांस के पेड़ों से होता है, इसके अलावा यहां उद्योग मध्यप्रदीश में सबसे पहले कहां खोला गया था तो यहां मध्यप्रदीश के बुरहानपूर में सबसे पहले खोला गया था प्रमुख मिलों की बात करते हैं तो कागज उद्योग की जो प्रमुख मिल है वो यह है नेशनल न्यूस प्रिंट एंड पेप किस थापना 1974 में देवास जिले के अंतरगत और मधी प्रिदीश में टिशू पेपर का कार खाना महु इंदौर में स्थापित किया गया था क्लियर है देखें सेक्योरिटी पेपर मिल होश शंगाबाद में बैंक नोट प्रेस देवास में टिशू पेपर और महु इंदौर मे फिर बात करें नेशनल न्यूस प्रिंट कार खाना मतलब अख़बारी कागज कार खाना तो बुरहानपूर नेपानगर के अंतरगत इसकी स्थापना की गई थी नेक्स्ट हम बात करते हैं बेड़ी उद्योग की बेड़ी उद्योग जो है इसमें बेड़ी उद्योग में प्रमुख प्रयोग होता है तेंदुपत्ता और तेंदुपत्ता जो है इसकी उत्पादन में मध्यप्रदीश रखता है प्रधामिस्थान संपूर्ण भारत में फिर बात करड़े हैं सिप्वा ये उद्योग को नीटिस हैं inne नि Sisgut है क्था उत्यूग कना गार्कानों की तो मद्य प्रदीश में 280 कार-खाने बीड्य मर्मार के हैं ये येच्छ में कथा ॵ्-ड्योग जो है यह दół शिवफूरी जिले के अंतरगत आता है पेड की बात करते हैं किस पेड से कथा निकलता है तो खेर के पेड से निकलता है इसका मीनिंग क्या है और यहां सहरिया जंजाती के द्वारा निकाला जाता है किस जिले में शिवपुरी जिले में देखें एक पेड़ है जिसका नाम है खैर का पेड़ और खैर के साथ साथ में यह बबूल के पेड़ से भी निकलता है न बबूल का पेड़ इन दोनों पेड़ों में लार एक राल निकलती है जिस लार से ही हम देखते हैं कि कत्था का निर्माण होता है और इसी से ही लाख का भी निर्माण होता है कौन निकालता है तो शहरिया जंचाती के लोग निकालते हैं एक विशेष्टा है इसके अलावा और भी लोग निकाल सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है लकडी उद्योग लकडी जो की पेडों से प्राप्त होती है इन लकडियों के बड़े बड़े लठों को यहां पर लाया जाता है इन उद्योगों में और इन उद्योगों में उन लठों को काटा जाता है उन्हें एक शेप में लाया जाता है तो लकडी उद्योग का जो अंतरगत इस्थित है बात करते हैं लाख हुद्योग की तो लाख हुद्योग जो है वह किस कीट से हो बनता है मतलब लाख किस कीट से बनता है पेड कौन सा लगता है और कार खाना कहां पर इस्थित है लाख जो है यह एक प्राक्रतिक रेजिन है इसके अलावा इसका का नाम के एक कीट से निर्मित होता है केरिया लेकका किस पेड में पाया जाता है तो यह मुखिता बबूल इसके अलावा कोसुम इसके अलावा पलास के पेड से उत्पादित होता है या पलास के पेड से निकलता है इसका शहकारी कारखाना जो है उमरिया जिले में इस्तित है इससे आभूशन एवं सौंदर ये प्रशाधन की चीजों का निर्माण किया जाता है चीनी मिट्टी उद्योग चीनी मिट्टी उद्योग की बात करते हैं हम चीनी मिट्टी का प्रयोग हमने खनिज में भी देखा दे कि चीनी मिट्टी का प्रयोग जो है वहाँ विद्धु तुपकरणों के निर्माण के लिए और बरतनों के निर्माण के लिए भी किया जाता है यह आगे खनेज आधारित उद्ध्योग हमने खनेज वाले चैप्टर में इसको अल्रडी कवर कर लिया है सिमेंट उद्ध्योग सिमेंट उद्योग की बात करते हैं कि प्रमुक फैक्टरियां कौन-कौन सी के सिस्थान पर इस्थित है और इसके आव्याफ क्या क्या है निके सिमेंट उद्योग जो है ना वह मद्य प्रदेश में बहुत फ्रीमस है और मद्य प्रदेश की मुरैना में स्थित Cement Factory और जो पयले Cement Factory थी प्रथम Cement Factory जो कि मद्धिप्रदेश में धोली गई थी इसके अलावा Satna नीमच कैमूर आधी Cement Factor बहुत जादा फेमस हैмо Before प्रदेश में जो पहली Cement Factory खोली गई थी मुरैना जिले में मुरैना जिले के बात करते हैं सिमेंट का अव्यव है, इस थान पर सबसे पहली सिमेंट फाक्टरी खुली गईalter प्रमुक pewnócप फैक्टरिया हो गई सिमेंट का अव्यव हीरा-उद्ध्योग मद्धि प्रिदेश में हीरा उद्ध्योग पन्ना और छतरपुर जले के अंतर गताता है पन्ना की कुछ प्रमुक खदाने जैसे की मजगवां की खदान प्रजय का कि अंगोर कि खदान च्छटर्पुर्च 절ین कर लेंगा वे pan hammam एक डीश की सब बड़ी हीरा कर दाने और रमखेरर की कहबान जो है यहां में सबसे वह गजान नदी के किनारन तो किलकिला नदी के किनारन है और किल्किला नदी जो है नदी की सहाइक नदी है और हिनुता की ख़दान से भी हीरे का उत्पादन ओता है मधधिय प्रदेश में मधधिय प्रुद्धिय होता यह पृद्धान बहीता है एक फच्रापण वर्ष 1960 में भोपाल में भेल के द्वारा की गई थी उर्वरक उद्योग उर्वरक उद्योग की स्थापना इसमें खानेच कौन कौन से लेगते हैं और इसमें कार खाने कौन कौन से लेखें उर्वरक की जब हम बात करते हैं तो क्रशी में जो पदार्थ होते हैं क्रशी में जो फसल होती है उस फसल को और बहतर करने के लिए जो supplement मिलाये जाते हैं उन्हें ही उर्वरक कहा जाता है उर्वरक एक प्रकार से उत्तेजक का कारी करते हो और कीट नाशकों को समाप्त करने के लिए इन्हें प्रफसल में या फिर भूमी में डाला जाता है उर्वरक कार खाने की हम बात करते हैं मध्य प्रदेश में उर्वरक बन कार खाना कहां पर स्थित है तो यहां मध्य प्रदीश की गुना में स्थित है उर्वरक बनाने का कार खाना है हाद कर दो की बात करते हैं तो देखिए किसी भी ऐसे व्यक्ति के लिए हद कर गा उद्योगों का स्रजन किया गया है जो कि अपने पूंजी को बढ़ाना जहाता ह है और घर में रहने वाली महिलाओं कम समय देने वाले पुरुषों और इसके लावा जो लोग थोड़े से डिसेबल हैं वो भी इस विधी का प्रयोग करके कुछ न कुछ धन को अर्जित कर सकते हैं मध्य प्रदीश में कुल कितने हद करगा उद्योग या हद करका संस्था स्थित हैं तो बीस हजार चार संस्थाय मध्य प्रदीश में ऐसी हैं जो कि हद करगा उद्योग के लिए काम कर रही है अर्थात एक बहुत बड़ा आकड़ा है वही पावर लूम उद्योग की बात करते हैं तो इस उद्योग की भी लगभग 40,000 इकाईया मध्य प्रदीश में क्या क्या पार्ट्स बनाए जारे है वहान के वह आएगा वहान उद्योग की अंतरगत जब हम वहान उद्योग की बात करते हैं तो वहान उद्योग के लिए हमें दो जिले दिखाई देते हैं पहला है इंदौर और दूसरा है धार का पीथमपूर ये दोनों जिलों में वहान उद्योग इस्थित हैं वहीं देवास की हम बात करते हैं तो देवास में छे वहान उद्योग के कारखाने इस्थित हैं तो इसका अंसर यहां पर हो जाएगा देवास और यहां पर होगा हमारा इंदौर और साथी साथ में इंदौर के साथ में पीथमपूर अर्थाद चेंड्र, चाता उध्योग, बीना तेल रिफाइनरी, लेदर कॉंप्लेक्स, घडी कार खाना, रेल स्प्रिंग कार खाना, मार्बल उध्योग और एलकलाइट कार खाना मध्य प्रदेश में इस्थित हैं यह बीना होगा बीना तेल रिफाइनरी लेखें मध्य प्रदेश के GI Tech देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश को geographical induction किन किन चीजों में मिला है, GI Tech किन किन चीजों में मिला है, GI Tech मिलने का मुख्य रीजन ये होता है कि कोई विव्यक्ति इन चीजों की copy ना कर सके, इस कारण से GI Tech दिया जाता है. माध्य प्रदेश में रतलामी सेव, चंदेरी साड़ी, महेश्वर साड़ी, बाग प्रिंट, चमड़े के खिलों ने कड़कनात मुर्गा और धातु शिर्ब को जी आई टैक दिया गया है जाबुआ कि गुडिया कलो को अभी जी आई टैक नहीं मिला पर जल्दी है उसे भी जी आई टैक मिल जाएगा बात करते हैं जब हम चंदेरी साड़ी की, तो चंदेरी जो है वो अशोक नगर जिले के अंतरगत आता है और अपनी विशेश कला के कारण यहां की साड़िया बहुत ही जादा फीमस है रतलामी सेव की बात करते हैं तो यह रतलाम जिले में बनता है इसे भीलडी सेव भी कहा जाता है, ऐसा कहा जाता है कि इसे बनाने की निर्माड की विदी हमें भीलों से प्राप्त हुई है कड़कनाथ मुर्गे की बात करते हैं तो यह जाबूआ जेले में सरवाधिक पाया जाता है यह जो मुर्गा है यह मैलिनिन की अधिक्ता की कारण पूरे के पूरे काले रंग का होता है इसका अंडा इसका मास हर एक चीज काले रंग की ही होती है धातुकला की बात करें तो धातुकला अर्थात धातु से जिस प्रकार की आकरतियां मनाई जाती है उन्हें धातुकला के अंदर उखेला जाता है महेश्वरी साडियों की बात करें तो महेश्वर जो है वहां खरगोन जेले के अंतरगात आता है और ये महेश्वरी साडिय अपने विभिन प्रकार के बॉर्डर और डिजाइन के लिए जानी जाती है बात किरते हैं बाग प्रिंट की तो बाग प्रिंट जो है यह बहुत ज़ादा फेमस प्रिंट है यह एक प्राक्रतिक तरीके से निर्मित किया जाता है इसके अलावा इंदोर के चमड़े के खिलों ने बहुत जादा फेमास है और इन्हें भी जियाई टैग दिया गया है पध्धिपरदीश में तो मध्यपरदीश के साथ जियाई टैग हो गए जहामों की गुडिया कला को अभी जियाई टैग नहीं मिला पर कुस्ट में बाद उसको जी आई टाइक मिल जाएगा मध्य प्रदीश राज्य के प्रमुख ओध्योगिक केंग लेखें ये कौशित भी ऐसी में बहुत बार पूछ चुका है कि किस जिले का ओध्योगिक केंदर कौन सा है आपको याद करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है इस कारण से मैंने सारे जितने भी जिले थे उन सारे जिलों के ओध्योगिक केंदर आपके लिए ले के आए है पिशली बार मुरैना का ओध्योगिक केंदर पूछा गया था नी बात कर लेते हैं अगर मुरेना का पूछ सकता है तो वह आपСे साजाकपुर का पूछ सकता है वह आपसे शिव्नी का पूछ सकता है वो अबसे जवलपूर का पूछ सकता है तो आपको कैसे याद र内 पर być मुरेना बान-मोषट मुरेना बान-मोर क्षान थे मुरेना जो है द नब मुरेन मुरेना का आपको याद ऀना जी के बान-मोठ क्योंकि यह k 거지 में सम्पीपैसि कि पहले वी कौस्छन पूछा बागी बा approximately इपास बहुत सारे उते हैं तो टो फुट केन्दर चाहजा as shoda तो धार जो है उसका उद्योगी केंद कैंद्र है पीथंप्र है मंद्य प्रतेश में तो सिधी से लग नहीं, तो पूसी पृतनम पृत मतलब होता तो प्रेम की यहिनौ भुण है तो प्रीतमपुर धार बहार रहे हैं प्रीतमपुर धार तो धार से आपको पीथमपुर याद रहेगा नरसिंगपुर की बात करते हैं नरसिंगपुर जो है उसका अध्योगी केंद्र है बगसपुर यह महत्वपुर नहीं है उतना जादा बाला घाट का अध्योगी केत्र क किनारे वाला हिस्सा तट कहलाता है तो बाला घाट का हो गया किनारे से किरनापुर मनेरी मा से मनेरी याद रहेगा टीकमगड के बात करते हैं तो टीकमगड का औद्योगे केंद है प्रताप पुड़ा राजगर का औद्योगे केंद है पीलू खेड़ी और गुना का औद्योगे केंद है चैनपुर देखिए गुना कई गुना हमारा जो चैन है वो कई गुना बढ़ जाता है जब हम इस सब को याद कर लेते हैं तो गुना कई गुना ब नीमच मच मच नहीं, क्यों नहीं, क्योंकि मोरों का वन है, मोर रहते हैं, तो मोरों का वन है, तो नीमच मच मच नहीं करना है, तो नीमच मोर वन, रतिलाम, जवारा, शाजापूर, मक्षी, देखें शाजापूर, जहां कोई चीज बहुत सजी रखी होती है, वहां मक्षी ज गंदी आदत है ये इसी लिए साजापूर्-मख्षी जाबूआ मेखनगर जो हमारी जाबूआ ना वह मेखनगर में रहती थी मतलब बादलों वाले घर में रहती थी लिए बार-बार महा का अलिश्वर जाती अती ती घूमने के लिए मौसं चेंज करने के लिए तो जhाबुआ का गहाँ है जहां मेगों का नगर बादनों का नगर है जाबुआ का घर का है मेग नगर में है तो मेग नगर देवास देवास में नर्मदा का नाभीकुन नेमावर रिस्तित है जो बहुत जादा इजी है और अध्योगें केंद्र भी देवास का नेमावर भी है तो इस खारण से आपको याद रहेगा राइसेन, राइसेन का उद्योगी केद्र मंडी दीप है, बहुत इजी है, बहुत बात पूछा जा चुका है, इसलिए आपको क्लियर रहना है शिवनी, बंडोला इतना इंपोर्टन नहीं है, जवलपुर का रक्षा उद्योग है और कटनी का संगमर्मर उद्योग है यह important है क्योंकि यहां आपको confusion हो सकता है, कि जवलपुर का उद्योगी केंद्र जो है वो रक्षा उद्योग है और इसके अलावा कटनी की जब बात करते हैं, तो कटनी का उद्योगी केंद्र संगमर्मर उद्योग है शिवपुरी की बात करेंगे तो शिवपुरी का बुडो हरा है, दतिया का बंडेरा है, छतरपुर का चंद्रपुरा है, सागर का सिद्ध गवा है, यह important है, सागर जो है ना, सिद्ध गवा, सागर का उद्योगी केंद्र सिद्ध गवा है, भोपाल के तीन उद्योगी इस प्रकार से हमारी मध्य प्रदेश में उद्योग समाप्त होते हैं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं आपको कोई दिक्कत परिशानी हूँ इतना सब कुछ पढ़ने में कोई कंश्यूजन रह गया हो तो आप बिल्कुल कमेंट करके हमसे झाल